This is R K Shukla, exfaculty of allen as well as Aakash Institute Kota, and nowadays at NEET Vinayak YouTube channel as well as Prakhar offline classes. तो बच्चों, हमारी ऑनलाइन क्लासेस की सीरीज में आज दूसरा टेस्ट पेपर हम लोग यहाँ लेने जा रहे हैं और ये breathing का सेकंड क्वेश्चन है जिसमें एसर्शन और रीजन के भी कुछ क्वेश्चन को हमने शामिल किया है, एसर्शन और रीजन को भी हमने शामिल किया है। और हमारा ऑनलाइन सीरीज का पहला बैच चल ही रहा है और बहुत ही जल्दी हम दूसरा स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और Biology सभी होंगी। तो चलिए बात करते हैं हम ये टेस्ट पेपर के बारे में, इसके बारे में हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। और इसमें कुल मिलाकर 21 क्वेश्चन है, इस बात को आपको याद रखना है। और ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सभी क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस हैं, इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करेंगे। सभी क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस हैं और एनसीईआरटी का पेज नंबर भी सभी क्वेश्चन पर दिया गया है। कौन से पेज से हमने ये क्वेश्चन लिया है वो पेज नंबर भी हमने यहाँ पर दिया हुआ है, इस बात को अच्छी तरह से याद रखना है, ठीक है ना। और उसके बाद ये पेपर आपको डिस्क्रिप पेपर का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में। और शाम को इसका आंसर अपलोड हो जाएगा, शाम को पांच बजे इसकी आंसर शीट अपलोड हो जाएगी। और ये जो आंसर शीट है, ये इसका जो आंसर शीट है वो भी आपको कमेंट बॉक्स में, इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में दोनों में आपको मिल जाएगा। तो देखते जाएंगे सभी क्वेश्चन में एनसीईआरटी का पेज नंबर कहां से हमने लिया है, किस पेज से हमने लिया है, सभी पेज पर हमने उसको मेंशन किया हुआ है। और ये स्ट्रिक्टली, जैसा कि आपको पता है, हमारा टीचिंग भी स्ट्रिक्टली एनसीईआरटी बेस है। हमारी टीचिंग में हम स्ट्रिक्टली एनसीईआरटी को फॉलो करते हैं, एनसीईआरटी के बारे में बात करते हैं। इस बात को अच्छी तरह से आपको याद रखना है, ठीक है ना। और उसके बाद यहाँ ध्यान से देखेंगे, यहाँ 16 क्वेश्चन तक आ गए। अब उसके बाद 5 क्वेश्चन हमने एसर्शन और रीजन का लिया। और जब हम एसर्शन और रीजन की बात करते हैं तो याद रखना अभी एसर्शन और रीजन का नया पैटर्न आ चुका है, पुराना पैटर्न अब आमतौर पर नहीं आता या एक आध क्वेश्चन आ जाता है। और नए पैटर्न में स्टेटमेंट फर्स्ट और स्टेटमेंट सेकंड। जैसे एक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं, general body surface is respiratory organ in the first 6 phylum. Statement 2, cuticle of Annelida is also part of general body surface. ठीक है, अब ऑप्शन क्या है? पहला ऑप्शन है both statement are wrong, second option है first is correct and second is wrong, third option है second is correct and first is wrong, and fourth option है बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट।
ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर ये चार पांच क्वेश्चन एसर्शन और रीजन वाले हैं, एसर्शन और रीजन वाले ये चार पांच क्वेश्चन हैं जो आपको सेटल करना है। और अब आगे हर टेस्ट में एसर्शन और रीजन के भी कुछ क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। एसर्शन और रीजन के क्वेश्चन भी अगले सभी टेस्ट में आप लोगों को मिलते रहेंगे और लगातार आप लोगों को अवेलेबल रहेंगे। ठीक है, तो बच्चों अभी हम लोगों ने प्लान किया है कि हर संडे को एक, एक इसी पैटर्न का 21 क्वेश्चन का टेस्ट, 21 क्वेश्चन का टेस्ट जिसमें 5 या 6 क्वेश्चन एसर्शन और रीजन के होंगे आपको मिलता रहेगा। और क्वेश्चन के जितने भी पैटर्न है, देखो बहुत बार ऐसा होता है कि हम तैयारी करते हैं, हमें सब कुछ याद होता है, लेकिन हम कर नहीं पाते क्योंकि क्वेश्चन के कई सारे पैटर्न होते हैं जो हमारे लिए अनटच होते हैं। ठीक है, तो यहां पर क्वेश्चन के जितने भी पैटर्न हैं उन सभी को हम अच्छी तरह से कवर करेंगे, उनको देखेंगे, उनको हम समझेंगे और उनको जानने का, जानने का प्रयास करेंगे। Okay, all the best.